चलिए, कल यहीं तक बताए थे आपको। वन ए ग्रुप में कौन कौन एलिमेंट होता है, ध्यान दीजिएगा। Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium और कौन सा? सीजियम। एक ग्रुप में एलिमेंट था और इसमें हमने कल बताया था कि हाइड्रोजन किस पीरियड का एलिमेंट है? फ़र्स्ट पीरियड का। और हाइड्रोजन फ़र्स्ट पीरियड का एलिमेंट है तो इसके पास एक ही ऑर्बिट होता है। सेकेंड पीरियड में कौन सा एलिमेंट है? लिथियम। सेकेंड पीरियड का लिथियम है तो इसके पास कितना ऑर्बिट है? फ़र्स्ट एंड कौन सा? सेकेंड। लिथियम के पास दो ऑर्बिट है। सेम सोडियम के पास कितना है? सोडियम किस पीरियड के एलिमेंट है? थर्ड पीरियड। और जो थर्ड पीरियड के एलिमेंट है उसके पास कितना ऑर्बिट है? के एल एम। कितना ऑर्बिट है इसके पास? थर्ड है। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसको कैसे डिसाइड करेंगे। देखिए, चलिए, जो फ़र्स्ट पीरियड के एलिमेंट था, first period, period number first, hydrogen. Hydrogen के पास कितना ऑर्बिट था? एक। ठीक है। सेकेंड पीरियड, सेकेंड पीरियड में कौन था हाइड्रोजन के नीचे? लिथियम। और लिथियम के पास कितना ऑर्बिट होगा? फ़र्स्ट एंड कौन सा? सेकेंड। इसके पास दो ऑर्बिट। थर्ड पीरियड में कौन आया था? सोडियम। यह न्यूक्लियस हो गया, फ़र्स्ट, सेकेंड एंड कौन सा? थर्ड। फिर आएगा फोर, फाइव, सिक्स एंड कितना? सेवन। टोटल कितना पीरियड होता है? सेवन। और जो सेवन नंबर पीरियड होगा इसके पास कितना ऑर्बिट होगा? First, second, third, four, five, six. हाँ तो इन्फिनिटी तक जा सकता है ऑर्बिट, इन्फिनिटी तक। अभी तक इतना, आज तक सात पीरियड का हमने यूज़ किया है। आगे अगर ज़रूरत होगा तो हम इनफाइनाइट नंबर ऑफ़ ऑर्बिट क्या कर सकते हैं? यूज़ कर सकते हैं, एटम में हो सकता है। नहीं, अभी तक नहीं है ना, नहीं होगा तो इनफाइनाइट जा सकता है। ये बात किसने बताया? रदरफोर्ड ने। किसने बताया था? रदरफोर्ड ने। कि किसी एटम के अंदर में कितना ऑर्बिट हो सकता है? इनफाइनाइट हो सकता है। अभी फाइनाइट ऑर्बिट में कितना है? सेवन है। सात ऑर्बिट फाइनाइट है जिसका हम लोग यूज़ करते हैं, और ये सेवन नंबर पीरियड हो गया। जो एलिमेंट सेवन पीरियड में आता है, जो भी एलिमेंट आएगा सबके पास कितना ऑर्बिट होगा? सेवन। ये आपका सेवन ऑर्बिट हो गया। First, second, third, four, five, six and कौन सा? सेवन।
अब इसका न्यूक्लियस ये रहा और यहाँ पर इसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट रहा। सबसे लास्ट वाला को क्या बोलते हैं हम लोग? Outer most orbit, outer most orbit. इसको आउटर मोस्ट ऑर्बिट बोल सकते हैं या आउटर मोस्ट क्या बोला जा सकता है? सेल। ऑर्बिट को ही हम लोग क्या बोलते हैं? सेल। हमको लिखना क्या है यहाँ से देखिए, टॉप टू बॉटम, ऊपर में क्या हो गया? टॉप, और नीचे में क्या हो गया? बॉटम। टॉप टू बॉटम, ध्यान दीजिएगा। अगर हम टॉप टू बॉटम आते हैं तो क्या कंडीशन है? टॉप टू बॉटम आने में ऑर्बिट नंबर इंक्रीज कर रहा है। क्या इंक्रीज कर रहा है? Orbit number increases, orbit number increase कर रहा है। अगर ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा, अगर ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा तो न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट ऑर्बिट इसके बीच का डिस्टेंस भी क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। Distance, distance increases between nucleus and outermost orbit. Nucleus और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के बीच का डिस्टेंस क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। और इस डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट ऑर्बिट इसके बीच के डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं? Atomic radius. क्या बोलते हैं? Atomic radius. न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के बीच के डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं? Atomic radius. रेडियस को किससे डिनोट करेंगे? आर से। फिर यहाँ भी न्यूक्लियस है और इसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट ये रहा, यही ना सबसे बाहर है, जो सबसे बाहर होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? आउटर मोस्ट ऑर्बिट बोलते हैं। तो सबसे बाहर भी ये ऑर्बिट है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक के डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलेंगे? Atomic radius. इसको हम लोग आर वन कर देते हैं, इसको क्या कर देते हैं? Are to. फिर अगर आएँगे थर्ड पीरियड के एलिमेंट में जिसे सोडियम है, ये इसका न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस से लेके आउटर मोस्ट ऑर्बिट ये वाला सबसे लास्ट वाला, ये इसका क्या हो जाएगा? एटॉमिक रेडियस। यहीं लिख देते हैं हम लोग, इसको लिख देते हैं एटॉमिक रेडियस।
तो जब टॉप टू बॉटम आएँगे ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा। फर्स्ट में एक, सेकेंड में दो, थर्ड, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, जैसे ऊपर से नीचे आएँगे टॉप टू बॉटम आएँगे तो ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा। और ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करने से न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के बीच का डिस्टेंस भी क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। और ये जो डिस्टेंस होता है between nucleus and outermost orbit, that is called atomic radius. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, atomic radius. It means distance increases, therefore atomic radius, atomic radius increases. अगर डिस्टेंस इंक्रीज करेगा तो एटॉमिक रेडियस भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, ठीक है ना। अगर रेडियस बढ़ेगा, यहां पर समझिएगा, ये कोई एटम है, यहाँ न्यूक्लियस है, ये इसका रेडियस ये रहा। अगर रेडियस बड़ा होगा तो इसका इतना बड़ा साइज होगा, ये इसका न्यूक्लियस हो गया, ये इसका क्या हो जाएगा, रेडियस। जितना अधिक रेडियस इंक्रीज करेगा एटम का साइज भी क्या होगा, उतना ही बड़ा होगा। तो एटम कैसा होता है, स्फेरिकल। तो रेडियस अगर बढ़ते जाएगा तो उसका साइज क्या हो जाएगा, इंक्रीज करेगा। इट मीन्स जब टॉप टू बॉटम हम लोग आएंगे तो एटॉमिक रेडियस इंक्रीज करता है, देयरफॉर एटॉमिक साइज, एटॉमिक साइज ये भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। एटॉमिक साइज भी क्या होगा, इंक्रीज करेगा। साइज अगर बढ़ गया, हम आयोनाइजेशन एनर्जी पढ़ रहे हैं, बताइए आयन टॉप टू बॉटम आएंगे तो पहले आउटर मोस्ट में यहाँ एक इलेक्ट्रॉन है, ध्यान देना, मान लीजिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ है, तब एक इलेक्ट्रॉन यहाँ है, किसमें ज्यादा अट्रैक्शन होगा, न्यूक्लियस के साथ, फर्स्ट वाला में। जितना डिस्टेंस कम रहेगा between nucleus and outermost orbit, nucleus और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के बीच में जितना डिस्टेंस क्या होगा, कम होगा, उतना ही इसके साथ अट्रैक्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। तो जब टॉप टू बॉटम आएंगे तो डिस्टेंस इंक्रीज कर रहा है, due to increase in distance attraction क्या होगा इसका, डिक्रीज करेगा। अब इसमें बात करेंगे तो यहाँ न्यूक्लियस है और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, काफी ज्यादा डिस्टेंस हो गया। यहाँ न्यूक्लियस का अट्रैक्शन इसके साथ क्या होगा, कम होगा, यानी अट्रैक्शन क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है। कब डिक्रीज कर रहा है, जब टॉप टू बॉटम आएंगे तो अट्रैक्शन डिक्रीज करता है, अट्रैक्शन, अट्रैक्शन डिक्रीजेज अट्रैक्शन डिक्रीजेज किसके बीच में अट्रैक्शन डिक्रीज कर रहा है? न्यूक्लियस और outermost electron. Attraction decreases between between nucleus and outermost orbit, nucleus and outermost orbit. अगर अट्रैक्शन डिक्रीज करेगा तो जब टॉप टू बॉटम आएँगे तो न्यूक्लियस के यहाँ पर अट्रैक्शन कम है, तो कहाँ पर इलेक्ट्रॉन निकालने में हमको कम एनर्जी लगेगा? फर्स्ट वाला इलेक्ट्रॉन के या लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन? लास्ट वाला में जितना अट्रैक्ट, यहाँ पर इसको अट्रैक्ट करके कौन रखे हुए हैं? न्यूक्लियस। इसको अट्रैक्ट करके कौन रखे हुए हैं? न्यूक्लियस। इसको अट्रैक्ट करके कौन रखे हुए हैं? न्यूक्लियस। और इसको भी अट्रैक्ट करके कौन रखे हुए हैं? न्यूक्लियस। तो जितना अट्रैक्शन कम होगा उतना आसानी से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? बाहर निकल जाएगा। यहाँ पर अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, अगर अट्रैक्शन क्या हो रहा है? डिक्रीज कर रहा है, अट्रैक्शन डिक्रीज कर रहा है, यहाँ पर ये अट्रैक्शन है और ये क्या हो रहा है? डिक्रीज कर रहा है। अगर अट्रैक्शन डिक्रीज कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन आसानी से रिमूव हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे? Easily removal of electron, easily removal of electron, आसानी से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? बाहर निकल जाएगा। अगर अट्रैक्शन कम हुआ तो आसानी से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। अगर इलेक्ट्रॉन आसानी से बाहर निकल रहा है, इजीली बाहर निकल रहा है, it means उसमें एनर्जी क्या लगाना पड़ेगा? कम लगाना पड़ेगा। कोई काम अगर आसानी से हो रहा है तो उसमें एनर्जी क्या लगाना पड़ेगा? कम। और टॉप टू बॉटम आ रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन आसानी से रिमूव हो रहा है ड्यू टू अट्रैक्शन। क्योंकि यहाँ अट्रैक्शन कम है तो आसानी से इलेक्ट्रॉन रिमूव होगा। अगर इजीली रिमूव होगा, आसानी से रिमूव होगा तो एनर्जी क्या लगेगा? कम लगेगा। और इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने में जो एनर्जी लगता है उसी एनर्जी को हम लोग कौन सी एनर्जी बोलते हैं? Ionization energy. It means जब टॉप टू बॉटम आएँगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी का वैल्यू क्या हो जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा। आयोनाइजेशन एनर्जी, इसको अलग कलर से लिख दीजिए, ionization energy, ionization energy decreases, decrease कर जाए। अगर आपसे अब कोई पूछेगा कि पीरियोडिक टेबल में कितना ओवरऑल ग्रुप होता है? सेवन ग्रुप होता है। अरे पीरियड ना सेवन होता है, ओवरऑल ग्रुप कितना होता है? लाइन एटीन। कितना लाइन होता है? एटीन ग्रुप होता है। और एटीन ग्रुप में किसी भी ग्रुप में जनरली, कुछ एक्सेप्शन है, लेकिन जनरली किसी भी ग्रुप में जब ऊपर से नीचे आएँगे टॉप टू बॉटम, ये आपका टॉप हो गया, नीचे कौन सा? बॉटम। किसी भी ग्रुप में टोटल ग्रुप कितना होता है? एटीन। एटीन ग्रुप होता है। टोटल एटीन ग्रुप में किसी भी ग्रुप में अगर आप ऊपर से नीचे आइएगा तो इस कंडीशन में तीन फैक्टर याद रखना है, ध्यान देना। एक एटॉमिक रेडियस इंक्रीज करता है, एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेज, और एटॉमिक रेडियस इंक्रीज करता है तो एटॉमिक रेडियस के इंक्रीज करने से साइज क्या होगा, इंक्रीजेज, जिसको हम लोग बोलेंगे एटॉमिक साइज। क्या बोलेंगे, एटॉमिक साइज, ये इंक्रीज करेगा। एटॉमिक साइज इंक्रीज करेगा तो आयोनाइजेशन एनर्जी का वैल्यू क्या होगा, डिक्रीज कर जाता है। Ionization energy, ionization energy decreases, ionization energy क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। लिखना नहीं, लिखने के लिए तो आप लिख लिए, कल जो दिए थे वो कंप्लीट है, लिख लिया उसको, कल पढ़ाए थे सो, हाँ ठीक है, अभी चेक करेंगे, निकाल के रखिएगा तब ना आगे लिखने में पता चलेगा। चलो ध्यान दीजिए, यानी टॉप टू बॉटम किसी भी ग्रुप में आएँगे, किसी भी ग्रुप में अगर टॉप टू बॉटम आते हैं तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होता है, डिक्रीज करता है। नहीं चलो अगर जो लोग लिखे हैं तो ठीक है, नहीं लिखे हैं तो पहले एक बार हम चेक कर लेते हैं, तब तक है। चलो निकाल के रखो तो देखें कहाँ लिखा था कल वाला। हाँ कहाँ लिखा देखो, तुम लिखो, चलो इसको नोट करो तो अभी, चलिए जल्दी नोट कीजिए। हाँ अभी लिखिए, अभी नोट करो, चलो जल्दी नोट कीजिए इसको, इसको लास्ट में लिखना है, पहले इसको नोट करो, कैसे पढ़ाया था वैसे नोट करो। ठीक, क्या नहीं, बोलने के लिए क्या है, सब तो क्लासे के लिए है, बोलने में और कुछ नहीं क्या, फिर वहीं से स्टार्ट होगा तब ना, पता नहीं।
और आप लोग ऐसा पीडीएफ घर पर भेज देने के बाद आप लोग लिख के नहीं ला रहे हैं तो समस्या है ना इधर। ये लोग बेकामिल लोग हैं ये लोग। एक बात हमेशा याद रखना, हुलकाल कुत्ता कहियो शिकार नहीं करता है। और तू अगर हमारे प्रेशर से अभी लिख रहा है और घर पर नहीं काम कर रहा है तो कभी लाइफ में अच्छा करने के लिए कम उम्मीद कर रहा इसके इसके बाद न तुम्हारा कोई आगे होने वाला है, न तुम्हारा कोई पीछे होने वाला है। कॉपी फाड़ के बिक दो, कॉपी किताब फाड़ के बिक दो, कोई पूछने वाला नहीं है जब क्यों फाड़ा तुमने। हाँ? चलो ठीक है, भेज देंगे, आगे पढ़ा लेंगे, हटा समय नहीं। घर पर जाएगा, पीडीएफ जाता है ना, लिख लीजिएगा क्योंकि काफी समय लगेगा। चलिए एक मिनट ध्यान दो, गिरधारी सब है। Two A group, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और कौन सा आता है, रेडियम। चलिए टॉप टू बॉटम आएँगे तो क्या होगा, अभी जस्ट आप लोग को बताएँ। अगर टॉप टू बॉटम आएँगे, ये आपका टॉप हो गया, टॉप टू कौन सा, बॉटम। एक मिनट, टॉप टू बॉटम आने में atomic radius, orbit number, orbit number increases. Top to bottom आने में ऑर्बिट नंबर क्या करता है, इंक्रीज करता है। ये कौन सा पीरियड में आता है, सेकेंड। ये कौन सा आता है, थर्ड। ये कौन सा, फोर, फाइव, सिक्स एंड देन कौन सा, सेवन। सेकेंड पीरियड में तो इसके पास कितना ऑर्बिट होगा, दो। इसके पास कितना ऑर्बिट होगा, तीन, चार, पाँच, छः और कितना, सात। तो जब टॉप टू बॉटम ऊपर से नीचे आएँगे तो ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा। ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करने से डिस्टेंस इंक्रीज करता है। किसके बीच का डिस्टेंस, आउटर मोस्ट ऑर्बिट और कौन सा, न्यूक्लियस। मतलब ये जो हम बोल रहे हैं ये आपको बोलने आना चाहिए। ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा, डिस्टेंस इंक्रीज कर जाएगा, साइज इंक्रीज कर जाएगा, अट्रैक्शन डिक्रीज कर जाएगा, आसानी से इलेक्ट्रॉन रिमूव हो जाएगा, एनर्जी कम लगेगा, उसी एनर्जी को आयोनाइजेशन एनर्जी बोलते हैं। बस उसको उर्दू में बोलिए, इंग्लिश में बोलिए, फारसी में बोलिए, जैसे बोलना है बोलिए, लेकिन इतना बात माइंड में चलना चाहिए, ठीक है ना। Orbit number increase, then distance increases, distance increases between Nucleus and outermost orbit. Nucleus और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के बीच का डिस्टेंस क्या होगा? इंक्रीज कर जाएगा। और न्यूक्लियस और outermost orbit, that is nucleus and outermost orbit, इसके बीच के डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं? Nucleus and outermost orbit के बीच के डिस्टेंस को हम बोलते हैं एटॉमिक रेडियस। अगर डिस्टेंस इंक्रीज कर रहा है therefore atomic radius, atomic radius increases. Atomic radius क्या होगा? इंक्रीज कर जाएगा। अगर एटॉमिक रेडियस इंक्रीज कर गया then size increases, atomic size, atomic size increases. और एटॉमिक साइज अगर इंक्रीज कर जाएगा तो अट्रैक्शन, अट्रैक्शन क्या हो जाएगा? Attraction decreases between, between outermost electron, outermost electron and nucleus. Outermost orbit और न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस क्या हो जाएगा? अट्रैक्शन क्या हो जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा। और डिक्रीज करेगा तो आसानी से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? Easily, easily removal of electron, easily removal of electron, आसानी से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? रिमूव होगा। अगर आसानी से इलेक्ट्रॉन रिमूव हो जाएगा तो एनर्जी क्या लगेगा? कम लगेगा। तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या हो जाएगा? आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीजेज। एक minute, finally ionization energy, ionization energy decreases.
ये दो ग्रुप का हमने लिख दिया। ये हम जब भी आपको स्टैंड अप करें या खड़ा करें, आप पूछे चलिए टॉप टू बॉटम में कौन कौन सी घटना घटती है, क्या होता है टॉप टू बॉटम, एकदम सीरियली बोलना है। टॉप टू बॉटम आने में ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा, ऑर्बिट नंबर इंक्रीज करेगा, डिस्टेंस इंक्रीज करेगा। किसके बीच का distance? Nucleus and outer most. और न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के बीच के डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं? Atomic radius. It means top to bottom आएँगे तो एटॉमिक रेडियस क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। रेडियस इंक्रीज कर गया, एटॉमिक साइज भी क्या होगा? इंक्रीज करेगा। एटॉमिक साइज इंक्रीज कर गया, अट्रैक्शन, कौन सा अट्रैक्शन क्या हो जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा। अगर इलेक्ट्रॉन और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के बीच का अट्रैक्शन कम होगा, अट्रैक्शन कम होगा तो इलेक्ट्रॉन आसानी से क्या होगा? बाहर निकलेगा। इजीली रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर आसानी से इलेक्ट्रॉन रिमूव कर रहा है, it means उसको निकालने में एनर्जी क्या लग रहा है? कम लग रहा है। देयरफॉर आयोनाइजेशन एनर्जी, जो निकालने में एनर्जी लगता है, रिमूव करने में एनर्जी लगता है, उसी एनर्जी को कौन सी एनर्जी बोलते हैं? Ionization energy. Therefore ionization energy क्या करेगा? डिक्रीज कर देगा। ठीक है ना। तो किसी भी ग्रुप में, किसी भी ग्रुप में one A, two A, three A, किसी भी ग्रुप में जाएँगे तो यही कंसेप्ट वर्क करने वाला है। सिर्फ डी ब्लॉक में कुछ एक्सेप्शन है जो अलग से आपको हम पढ़ाएँगे, कहीं कहीं थोड़ा सा एक्सेप्शन है, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट है, लेकिन अगर आपसे जनरली अगर कोई पूछता है कि पीरियोडिक टेबल में किसी भी ग्रुप में टोटल कितना ग्रुप होता है? एटीन ग्रुप। किसी भी ग्रुप में अगर टॉप टू बॉटम जाएँगे तो साइज क्या होगा, एटॉमिक रेडियस क्या होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा, अट्रैक्शन क्या होगा, ये सब बता सकते हैं। और सब किस पर डिपेंड्स करता है? एटॉमिक नंबर पर, कॉन्फ़िगरेशन पर, ऑर्बिट नंबर पर। जैसे जैसे ऑर्बिट नंबर बढ़ते जाएगा डिस्टेंस क्या हो जाएगा? बढ़ते चला जाएगा। डिस्टेंस बढ़ेगा, बिजी रहो, बिजी रहो, देखते रहो, क्या देख रहे हो? मैसेज देख रहे हो, ठीक है, चलिए हो गया, बता दिया हमने, ज्यादा बताना नहीं है। ऑर्डर इसका क्या हो जाएगा? रेडियम तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है। देखिए इसमें जो रेडियम होता है कैसा एलिमेंट है? रेडियो एक्टिव एलिमेंट। एक मिनट ध्यान देना इधर, कैसा एलिमेंट है ये? Radio active element. जो एलिमेंट रेडियो एक्टिव होता है जनरली उसका प्रॉपर्टी कंसिडर नहीं करते हैं। इसमें रेडियम था और वन ए ग्रुप में बताया था आपको कौन कौन सा था? हलीना, हलीना के रबरी सस्ती थ्री, फ्रांसियम, ये भी कैसा एलिमेंट होता है? रेडियो एक्टिव एलिमेंट। तो इन दो एलिमेंट का प्रॉपर्टी हम लोग कंसिडर नहीं करते हैं क्योंकि दोनों कैसा है? रेडियो एक्टिव है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट कैसा होता है ये बाद में फिर डिस्कस कर देंगे, लेकिन इन दोनों को छोड़कर तो इस ग्रुप में ओवरऑल आयोनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर क्या हो जाएगा? सबसे अधिक आयोनाइजेशन एनर्जी किसका हो जाएगा इस ग्रुप में? टॉप टू बॉटम आने पर आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होता है? टॉप टू बॉटम आने पर आयोनाइजेशन एनर्जी क्या करता है? डिक्रीज होता है ना। तो सबसे ज्यादा किसका हो जाएगा? ऊपर वाला का, बेरिलियम।
बेरिलियम के बाद किसका होगा? मैग्नीशियम। मैग्नीशियम के बाद कौन सा होगा? कैल्शियम। कैल्शियम के बाद कौन सा होगा? स्ट्रोंशियम। स्ट्रोंशियम के बाद बेरियम। एंड then last में कौन सा? लेकिन रेडियम कंसिडर करना नहीं है, यही ऑर्डर हो जाएगा किसका? आयोनाइजेशन एनर्जी का। किसी भी ग्रुप में जाएंगे तो यही ऑर्डर फॉलो करें, जनरली यही है। अब नेक्स्ट देखिए, ionization energy, ionization energy in period, ionization energy in period. तो पीरियोडिक टेबल में दो तरह से किसी भी प्रॉपर्टी को हम लोग डिसाइड करते हैं। एक डिसाइड करने का तरीका होता है टॉप टू बॉटम, जब ऊपर से नीचे आते हैं, टॉप, टॉप से कहाँ आना है? बॉटम। टॉप टू बॉटम आते हैं तो कौन कौन सा प्रॉपर्टी घट रहा है या बढ़ रहा है, it means increase कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है। और दूसरा कंसिडर करते हैं लेफ्ट टू राइट, ये आपका कौन सा हो गया? लेफ्ट, और ये साइड आपका कौन सा हो गया? राइट। तो दो तरीका से क्वेश्चन आता है, top to bottom and left to right. Top to bottom जो आता है इसको बोलते हैं ग्रुप, टॉप टू बॉटम है इसको क्या बोलेंगे हम लोग? ग्रुप। और लेफ्ट टू राइट आता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पीरियड। इन ए पीरियड और इन ए ग्रुप, ये हो गया in a group, in a group, और ये हो गया इन ए पीरियड। तो हमने अभी एटॉमिक साइज और आयोनाइजेशन एनर्जी दोनों एक साथ समझा, किसमें? ग्रुप में। पीरियोडिक टेबल में 18 ग्रुप होता है और 18 ग्रुप में अगर टॉप टू बॉटम ऊपर से नीचे आते हैं तो कौन-कौन सा फैक्टर बढ़ता है और कौन-कौन सा फैक्टर क्या होता है, घटता है। कौन-कौन सा फैक्टर बढ़ रहा था ये देखिए, पहला कौन सा है? ऑर्बिट नंबर, देन कौन सा है? डिस्टेंस, ऑर्बिट नंबर के बाद कौन आ गया? डिस्टेंस। देन एटॉमिक रेडियस, ये भी इंक्रीज करता है। एटॉमिक साइज, ये भी क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। Attraction decreases between outermost electron and कौन सा? न्यूक्लियस। अट्रैक्शन अगर डिक्रीज कर रहा है, अट्रैक्शन क्या हो रहा है? डिक्रीज कर रहा है। अगर अट्रैक्शन डिक्रीज हो जाएगा, अट्रैक्शन कम हो जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन आसानी से क्या हो जाएगा? बाहर निकल जाएगा। और मेन फैक्टर यहाँ पर कौन सा है? इससे मेन फैक्टर है आयोनाइजेशन एनर्जी। ये ज्यादा क्वेश्चन में आता है, जब आयोनाइजेशन एनर्जी का वैल्यू क्या होगा, तो कहीं सर एग्जाम में कैसे देगा, पूरा ये एलिमेंट ही पूछेगा? नहीं, आपसे दो ही पूछेगा। आपसे पूछ सकता है कि मैग्नीशियम और कैल्शियम में किसका आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होता है, मैग्नीशियम एंड कौन सा? कैल्शियम। आपसे दो ही एलिमेंट के बारे में पूछा जाए तो आपको ये मालूम होना चाहिए किसके ऊपर कौन है और किसके नीचे कौन है। इसलिए पीरियोडिक टेबल पूरा याद रहना चाहिए। पीरियोडिक टेबल ऐसे भी अलग से पूरा पढ़ा देंगे, लेकिन थोड़ा ये आगे पीरियोडिक टेबल आएगा तो पूरा अच्छे से पहले पीरियोडिक टेबल आपको पढ़ाया जाएगा और ये सारे फैक्टर उसी जगह क्या हो जाएंगे, स्टूडेंट। जैसे कल से क्लास चलेगी तो उसमें जनरली हम ये कर देंगे, ठीक है ना। तो अगर मैग्नीशियम और कैल्शियम में आपसे पूछा जाएगा कि किसका आयोनाइजेशन एनर्जी क्या है, ज्यादा होता है, तो फिर आपको ये ऑर्डर याद रहना कंपलसरी है कि मैग्नीशियम के नीचे कौन आता है, कैल्शियम। तो जब ऊपर से नीचे आते हैं टॉप टू बॉटम, तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होता है, आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज करता है। ऊपर से नीचे आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होता है, डिक्रीज करता है। इट मीन्स कैल्शियम का कम होगा और मैग्नीशियम का क्या होगा। अगर हमसे पूछेगा कि कैल्शियम और मैग्नीशियम में किसका ज्यादा होता है, तो जो ऊपर होगा उसका आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा, ज्यादा होगा, जो नीचे होगा उसका आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा, कम होगा। ये किसका वैल्यू हो जाएगा, आयोनाइजेशन एनर्जी। क्वेश्चन बहुत कराने वाले हैं इसको। सबसे ज्यादा क्वेश्चन किस पर आने वाला पूरे केमिकल बॉन्डिंग में, आयोनाइजेशन एनर्जी पर। इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ना है, और अच्छे से पढ़ने से मतलब क्या है, आपका कंसेप्ट क्लियर है पहला। सेकंड क्या है, पूरा पीरियोडिक टेबल एकदम टेबल की तरह याद रहना चाहिए। कोई अगर पूछ दे टू टू जा कितना होता है तो सोचना नहीं पड़ता है फोर। हमसे कोई पूछ रहा है कि वन ए में कौन आता है तो कह देंगे hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. इतना फास्ट बोलने आना चाहिए। और नहीं आ रहा है तो हलीना की रबड़ी सस्ती फ्री, और उसको बैठा के लिख लेंगे। क्वेश्चन बनाना है वो लिखाएंगे हम, वो प्रीवियस कल क्लास होगा ना, कल नहीं अब जब भी क्लास होगा, हाँ, तो वो आपको वही पूरा पीरियोडिक टेबल को अच्छे से लिखा देंगे ताकि आप उसको याद रखें, ठीक है ना। आज मतलब इसको सिर्फ आंसर जी को पढ़ने के लिए सिर्फ इतना कंसेप्ट माइंड में ला रहे हैं आपको, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, चलिए ध्यान दीजिए, हमको आयोनाइजेशन एनर्जी किसमें देखना है, पीरियड में देखना है। चलो ध्यान देना इधर, फर्स्ट पीरियड में कौन कौन से एलिमेंट होते हैं, ध्यान दो।
पीरियड नंबर फर्स्ट, इसको बहुत आराम से समझना है। पीरियड नंबर फर्स्ट, इसमें फर्स्ट एलिमेंट है कौन सा? हाइड्रोजन। और सबसे लास्ट में कौन आता है? कुछ याद है? टेंथ का नथिंग बट लास्ट में कौन आएगा? सबसे लास्ट में कौन सा एलिमेंट आता है फर्स्ट ग्रुप में, फर्स्ट पीरियड में? हीलियम। कल कम से कम इतना तो याद है। सबसे पहला पीरियड में एलिमेंट कौन आता है? हाइड्रोजन। और सबसे लास्ट में कौन आता है? Helium. Period number second, period number second हलीना, इसका पहला एलिमेंट कौन सा है? लिथियम। और लिथियम के बगल में कौन आता है? बेरिलियम। फिर आगे यहाँ आएगा, ध्यान देना, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, और सबसे लास्ट में कौन आता है? ये पीरियोडिक टेबल में ऑर्डर है। फर्स्ट पीरियड में कौन आता है? हाइड्रोजन और हीलियम। सेकेंड पीरियड में लिथियम, बेरिलियम, उसका बाद boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, last में कौन आता है? नियॉन। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना? वन। और हीलियम का एटॉमिक नंबर टू। फिर लिथियम आएगा, इसका एटॉमिक नंबर थ्री, बेरिलियम का फोर, बोरन फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, इस तरह से नीचे जाएगा, ठीक है ना। एक मिनट ध्यान देना। लिथियम कितना इसका एटॉमिक नंबर था? एटी नंबर। एटॉमिक नंबर कितना है? थ्री। इसका कॉन्फ़िगरेशन राइट कीजिए तो वन एस टू और टू एस, कितना सेल है इसमें? ऑर्बिट कितना ऑर्बिट है इसमें, कैसे पता चला है? अरे वन रिप्रेजेंट कर रहा है फर्स्ट ऑर्बिट है, डेट इज के, आई टू रिप्रेजेंट कर रहा है सेकेंड ऑर्बिट है, कौन सा? एल। तो में दो ही ऑर्बिट है ना। अब बेरिलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? फोर। बेरिलियम है, इसका एटॉमिक नंबर कितना आएगा? बेरिलियम है और इसका एटॉमिक नंबर कितना आता है? एटी नंबर। एटॉमिक नंबर, इसका एटॉमिक नंबर कितना है? फोर। इसका कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, one S two, two S two. कितना ऑर्बिट है इसमें? मतलब कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, इसमें कितना ऑर्बिट है इसका कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। ये वन है it means first orbit के, और ये टू है इट मीन्स कौन सा? सेकेंड ऑर्बिट, कौन सा? एल। इसमें भी कितना ऑर्बिट है? दो ऑर्बिट है। बोरन का एटॉमिक नंबर कितना है?
इसका एटॉमिक नंबर है फाइव, इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा? हाँ बोरॉन बोलते हैं तो क्या बोलेंगे, ठीक है, B O R O N होता है, ठीक है। हाँ वन एस टू, रह ध्यान दो, टू एस टू और टू पी कौन सा, वन। ये फर्स्ट ऑर्बिट है के, और ये सेकेंड ऑर्बिट कौन सा हो गया। अब एक लास्ट लिख कर देख लीजिए, neon, atomic number ten, configuration one S two, two S two and two P six. कितना ऑर्बिट है इसमें? तीन कहाँ से देख दिए? अरे जो आगे लिखा हुआ है ना, यही ऑर्बिट नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। वन का मीनिंग कौन सा? फर्स्ट ऑर्बिट, और ये टू है, इसका मीनिंग कौन सा? सेकेंड ऑर्बिट। तो दुइये को ना इसमें भी है, जब तक तीन आएगा नहीं तब तक थर्ड ऑर्बिट आएगा नहीं, जब तक थ्री नहीं आएगा तब तक थर्ड ऑर्बिट नहीं हो। अभी तक कौन हो रहा है? वन एंड कौन सा? टू। तो किस पीरियड का एलिमेंट था ये सब? सेकेंड। तो हम आपको बताए थे ना कि जो जिस पीरियड का रहता है उसमें उतना ही ऑर्बिट होता है, और ये सारे एलिमेंट जो है किस पीरियड का है? सेकेंड, इसलिए सब में दो ही ऑर्बिट है। देख लीजिए, इसमें भी दो ऑर्बिट, इसमें भी दो ऑर्बिट, सब में कितना ऑर्बिट है? दो। अब फर्स्ट पीरियड वाला कौन है? हाइड्रोजन। इसका कॉन्फ़िगरेशन और लिखिएगा हाइड्रोजन के, तो क्या लिखिएगा? वन एस वन, यानी एक ही ऑर्बिट है इसमें, कौन सा? K and helium one S two, इसके पास भी कितना है? जो जिस पीरियड में रहेगा उसके पास उतना ही ऑर्बिट होगा। फर्स्ट में है तो एक, सेकेंड में है तो कितना? दो, थर्ड में तीन, इस तरह से नीचे बढ़ते जाएगा। ठीक है, सबका लिख के देखेंगे नहीं, जरूरत नहीं है, हम लोग इतने समझदार हैं कि समझते हैं कि फर्स्ट पीरियड में उसमें कितना ऑर्बिट होता है? एक, सेकेंड में कितना होता है? दो, कहेंगे थर्ड का होगा तो तीन, फोर्थ का होगा तो फोर, फाइव का होगा तो फाइव। अब डरना नहीं कि पीरियोडिक टेबल तो इतना बड़ा है, पूरा याद हो जाएगा। बस एक महीना पढ़ेंगे पूरा पीरियोडिक टेबल याद रहेगा, किधर कौन होता है सब मालूम रहेगा। अभी दो क्लास हम लोग पढ़े, धीरे धीरे करते पूरा पीरियोडिक टेबल खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। अब ध्यान देना इसमें। चलिए देखिए, तो लेफ्ट टू राइट जाने में क्या कंडीशन बन रहा है। जब लेफ्ट टू राइट जान रहा है, अच्छा बताइए इसका एटॉमिक नंबर कितना था? थ्री है ना। इसमें कितना प्रोटॉन होगा? Number of proton three and number of electron ये भी थ्री। जितना एटॉमिक नंबर होता है उतना ही प्रोटॉन होता है, उतना ही इलेक्ट्रॉन। अगर बेरिलियम की बात करेंगे, इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा? Four, and number of proton कितना होगा? फोर।
प्रत्येक में यही कंडीशन होगा। बोरन में बात करेंगे नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना होगा? 5, एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा? और लास्ट वाला नियोन, नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना? 10, एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना? 10। यही ना। तो टॉप टू बॉटम जाने में क्या क्या हो सकता है? Sorry, top to bottom, left to right कर रहा है, इधर से इधर जा रहा है ना, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? ये हो गया आपका लेफ्ट, लेफ्ट से किधर मूव कर रहे हैं हम लोग? राइट की तरफ, ये हो गया right, left to right. Periodic table में कितने बार लेफ्ट टू राइट जा सकते हैं? 7 बार। 7 पीरियड होता है ना, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ। एक बार फर्स्ट में left to right, then second में लेफ्ट टू राइट, फिर कौन सा 4 5 6, इस तरह से आप लेफ्ट टू राइट क्या हो सकता है, जा सकते हैं। अब ध्यान देना, लेफ्ट टू राइट जाने में हो क्या रहा है? हाँ, इलेक्ट्रॉन 10 हो, कम कैसे जाएगा? ये आपका लेफ्ट है और ये इधर आपका क्या हो गया, राइट, ठीक है ना। 8 से 10 बार ये स्ट्रक्चर को हम बनाएँगे पूरा पीटी में एक महीने में, और पूरा याद रहना चाहिए। आँख बंद करने के बाद पूरा डाटा आ जाना चाहिए क्या हम बोल रहे हैं। मतलब अभी नहीं आएगा, अभी क्यों प्रैक्टिस कर रहे हैं, अभी नहीं, मतलब पढ़ने के बाद पूरा डाटा आ जाना चाहिए। उसके बाद एक मुश्किल से 8 से 9 क्वेश्चन आता है, नीट हो या मेंस हो एडवांस हो, केमिकल बॉन्डिंग से क्या क्वेश्चन आता है, 8 से 9 क्वेश्चन। इसलिए ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एटॉमिक स्ट्रक्चर से 2 से 3 क्वेश्चन बहुत हो गया। सुन लो, हम भी अच्छी ही बात बोल रहे हैं, कतनों कह देंगे ना फर्क नहीं पड़ता। चलिए क्या हो रहा है, ऊपर लिख दें या नीचे लिख दें? नीचे ही लिख देते हैं। चलिए, जब लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो ऑर्बिट नंबर क्या है? Orbit number constant. Orbit number क्या है? ऑर्बिट नंबर कांस्टेंट है, ना घट रहा है और ना बढ़ रहा है। सब में कितना ऑर्बिट है? इसमें भी 2 ऑर्बिट, इसमें भी 2, सब में कितना ऑर्बिट है? 2 ऑर्बिट है। यानी लेफ्ट टू राइट जाने में ऑर्बिट नंबर में कोई चेंजिंग नहीं हो रहा है। सब में कितना ऑर्बिट आ रहा है? 2। तो ऑर्बिट क्या बोलेंगे? कांस्टेंट है। कांस्टेंट किसको बोलते हैं? ना इंक्रीज करेगा और ना डिक्रीज करेगा, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखिएगा, इंक्रीज क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन इंक्रीज कर रहा है। इसमें तीन, चार, पाँच और फिर कितना? दस। तो लेफ़्ट टू राइट आने में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। यानी number of electron and number of proton, number of electron and number of proton, ये दोनों क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। इलेक्ट्रॉन भी इंक्रीज कर रहा है और प्रोटॉन भी इंक्रीज कर रहा है। ऑर्बिट नंबर क्या है? कांस्टेंट। अब बताइए इसमें अट्रैक्शन इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा? सब में तो दो ही ऑर्बिट है ना, यहीं पर एक समझा, ध्यान देना, ये न्यूक्लियस है और इसमें कितना ऑर्बिट है? दो ऑर्बिट। सब में दो ही ऑर्बिट। जितने भी एलिमेंट इसमें देख रहे हैं एक पीरियड में, सब में कितना ऑर्बिट है? दो। ये न्यूक्लियस होगा, दो ऑर्बिट होगा, एक कौन होता है? के, या दूसरा कौन सा होता है? तो लग रहा होगा सबका रेडियस तो बराबर ही होगा, सब में दो ही ऑर्बिट है, तो देखने से ऐसा लग रहा है ना कि सब में अगर दो ऑर्बिट है तो सबका रेडियस क्या होगा? बराबर होगा। क्योंकि हम लोग पढ़े कि ऑर्बिट इंक्रीज करता है तो रेडियस इंक्रीज करता है, left to right top to bottom में पढ़े है ना कि ऑर्बिट नंबर इंक्रीज कर रहा था, ऑर्बिट की संख्या बढ़ते जा रहा था, डिस्टेंस बढ़ रहा था, तो हम लोग बोल रहे थे कि एटॉमिक रेडियस क्या हो रहा है? बढ़ रहा है। लेकिन इसमें देख रहे हैं सब में क्या है ऑर्बिट? के एल, के एल, के एल, सब में ऑर्बिट कितना है? दो। इसका मतलब रेडियस कांस्टेंट हो जाएगा, रेडियस घटेगा बढ़ेगा नहीं, नहीं, चेंजिंग होगा। कैसा चेंजिंग होगा आप ठीक से समझो। मान लो एक घर है, क्लोज हाउस, इसमें एक सांप है और एक यहाँ पर कोई पर्सन है बेचारा खड़ा है, ठीक है ना, हाँ जो भी रहे, मतलब ऐसा आदमी को रखो जो चिल्लाए नहीं, सांप का मुँह देख के चिल्ला के मर जाएगा इसे, क्योंकि इस ऐसा आदमी को थोड़ी रखेंगे, मतलब ऐसा आदमी को वहाँ पर कोई जगह सांप है, ठीक है ना, तो यहाँ पर हम सो जाएगा, अच्छा वहाँ है तो रात में यहाँ थोड़ी आ पाएगा, और आएगा तो देखा जाएगा, इस हिम्मत के साथ सो जाए, ठीक है ना, घर यही है। उसके बाद इसमें दो सांप रख दो और दो आदमी, नहीं क्लोज सर्कल है, बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं। अच्छा ठीक है, बता रहे हैं अभी, तुम देख आगे तो देख लो, देखो देखो दो आदमी कितना हो गया? दो सांप। अब तीन आदमी तीन सांप, दस आदमी दस सांप। रूम का साइज नहीं बढ़ाना, रूम उतना ही है। पचास आदमी इसमें है और पचास को सांप है इसमें, और रूम का डायमेंशन नहीं बनाना है, रूम क्लोज है। मान लो इसे पचास आदमी है और पचास सांप है, अट्रैक्शन बढ़ेगा या घटेगा?
अट्रैक्शन बढ़ेगा या घटेगा? एक आदमी एक सांप है तो अट्रैक्शन कम होगा, वो बेचारा वहाँ और यहाँ थोड़ा अट्रैक्शन कम होगा। पाँच आदमी पाँच सांप होगा, थोड़ा सा और अट्रैक्शन क्या होगा, बढ़ेगा, बगले में रहेगा। लेकिन मान लो अगर यहाँ पर सौ सांप और सौ आदमी इसमें हो जाए तो एक को दो दो काटेगा, पाँच पाँच वो काटेगा, पता चला वो काट ही रहा था, वो और काट रहा है, तो अट्रैक्शन बढ़ रहा है या घट रहा है? बढ़ रहा है ना। सांपों ना कोना पकड़ेगा, तो मतलब हम, हमको ये नहीं समझना क्या होगा, वो तो खैर एक्सपेरिमेंट की बात है, कहीं कर लेना जाके, ठीक है। लेकिन हम ऐसा बता रहे हैं आपको कि ऐसा करने से क्या हो रहा है, अट्रैक्शन इंक्रीज करता है। कब इंक्रीज किया है, एक कंडीशन है इसमें, ध्यान देना कि एट, इसका, अ, डायमेंशन जो रूम का है उसको हमने क्या कर दिया है, फिक्स कर दिया है। अगर यही डायमेंशन है तो पूरे वर्ल्ड में ना जाने करोड़ों सांप होंगे और करोड़ों आदमी, कोई अट्रैक्शन है, और जब अट्रैक्शन होता है तो प्रभात तारा है, ठीक है ना। जब भी अट्रैक्शन हुआ तो कहाँ जाते हैं, प्रभात तारा, इलाज कराते हैं। लेकिन हम ये बता रहे हैं कि इसमें ऑर्बिट कितना है, इसमें दो ही है, दो ऑर्बिट है, इधर ध्यान देना, इसमें देख, पहले लिथियम में देख लेना, ऑर्बिट दो ही है, इसमें प्रोटॉन क्या गो है, यहाँ देखना, ये न्यूक्लियस है, इसमें कितना ऑर्बिट है, दो, इसमें दो प्रोटॉन है, दो प्लस और दो इलेक्ट्रॉन है, दो माइनस, एक में कितना है, दो, तीन इलेक्ट्रॉन है, तीन प्रोटॉन और तीन इलेक्ट्रॉन। तो ये प्रोटॉन का काम क्या करना है, इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अट्रैक्ट करके रखना है, इस इलेक्ट्रॉन को ये अट्रैक्ट करके रखेगा। आ इतना ही काम कौन कर रहा है, नियॉन। ये नियॉन का न्यूक्लियस हो गया, इसमें भी कितना ऑर्बिट है, आ क्या गो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे, अरे ध्यान देना इधर, दस इलेक्ट्रॉन है, पूरा बना भी नहीं पाएँगे, दस प्रोटॉन है, प्रत्येक इलेक्ट्रॉन को कौन खींच के रख रहा है, प्रत्येक इलेक्ट्रॉन को कौन अट्रैक्ट करके रख रहा है, न्यूक्लियस। आपको बताना है अट्रैक्शन ज्यादा कहाँ हो, सब में डिस्टेंस बराबर ही है, दो ही ऑर्बिट है, सब में दो ही ऑर्बिट है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, सब में दो ही ऑर्बिट है। अरे हम आपको बताएँ, नहीं लिथियम में कैसे ज्यादा, आपको क्या बताएँ, अगर डायमेंशन सेम रहेगा और सांप और आदमी को इंक्रीज करेंगे तो अट्रैक्शन क्या करता है, इंक्रीज करता है। यहाँ डायमेंशन सेम है, दस वो प्रोटॉन है और दस वो क्या है, इलेक्ट्रॉन है, दो ही ऑर्बिट में क्या है वो, दस प्रोटॉन एंड दस इलेक्ट्रॉन। यहाँ भी कितना ऑर्बिट है, दो ही ऑर्बिट है, दो ऑर्बिट है और इलेक्ट्रॉन कितना है, तीन, और प्रोटॉन कितना है, तीन। ज्यादा अट्रैक्शन किसमें होगा?
दस वाले में होगा ना। इसमें इतना ज्यादा अट्रैक्शन हो जाएगा, क्योंकि घर का डायमेंशन सेम है, ऑर्बिट दो ही है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। प्रोटॉन का काम करना है खींचना, इलेक्ट्रॉन खिंचा रहा है, तो दोनों बढ़ रहा, इतना अट्रैक्शन ज्यादा हो जाता है लेफ्ट टू राइट जाने में। ऑर्बिट सब में सेम है, दो ही ऑर्बिट है, लेकिन प्रोटॉन और कौन सा इलेक्ट्रॉन, इन दोनों के इंक्रीज करने के कारण इतना अट्रैक्शन बढ़ जाता है कि एटम के साइज कंप्रेस हो जाता है, कोलैप्स कर जाता है, या उसको बोलेंगे डिक्रीज कर जाता है, या हिंदी में बोलेंगे सिकुड़ जाना। मतलब इतना तेजी से न्यूक्लियस खींचता है कि एटम क्या होता है, कंप्रेस कर जाता है, सिकुड़ जाता है ड्यू टू अट्रैक्शन। पूछिए क्यों अट्रैक्शन बढ़ गया, तो कहेंगे ऑर्बिट दो ही था और प्रोटॉन बढ़ते जा रहा था और इलेक्ट्रॉन भी बढ़ते जा रहा था, तो न्यूक्लियस का प्रोटॉन बढ़ने से न्यूक्लियस का अट्रैक्शन क्या हो रहा था, बढ़ते जा रहा था, और इतना ज्यादा बढ़ गया कि इस ऑर्बिट को ही अपने तरफ क्या कर लिया, वो कंप्रेस कर लिया। ऑर्बिट को अपने तरफ क्या कर दिया, उसको कंप्रेस कर लिया अट्रैक्शन के कारण। अगर आपसे कोई पूछेगा कि जब लेफ्ट टू राइट जाएँगे, टॉप टू बॉटम आने में साइज क्या होता था, इंक्रीज कर रहा था, लेकिन जब left to right periodic table में जाएँगे, किसी भी पीरियड में जाएँगे, कितना पीरियड होता है, सेवन, किसी भी पीरियड में जाएँगे तो कहेंगे ऑर्बिट नंबर कांस्टेंट होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन क्या होता है, इंक्रीज करता है, लेकिन अट्रैक्शन, अट्रैक्शन इंक्रीज करता है। किसके बीच का अट्रैक्शन इंक्रीज करता है, Nucleus and outermost orbit. किसके बीच का attraction, nucleus N U and outermost orbit, यहां पूरा लिख लीजिएगा, आउटर मोस्ट ऑर्बिट। इन दोनों के बीच का अट्रैक्शन क्या होता है, इंक्रीज करता है, और इंक्रीज करने के कारण साइज, साइज डिक्रीज करेगा। साइज क्या होगा, डिक्रीजेज। जब कंप्रेस कर जाएगा, सिकुड़ जाएगा, कोलैप्स कर जाएगा, तो साइज छोटा हो जाएगा ना, तो लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा, दिमाग लगा के बताओ, आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा? तो फैक्टर दो ही है, या तो इंक्रीज करेगा नहीं तो डिक्रीज करेगा। लेकिन आप कोई क्या बोल रहे हैं, इंक्रीज की डिक्रीज, कैसे पता चल रहा? बोलिए बोलिए। हम मतलब साफ साफ बोलो, बात सही बोलेंगे एकदम भोजपुरी में बोलो ना, सबको समझ में आएगा। क्या होगा?
क्या होगा? सुन रहा था, कह रहा था सर सुन रहे थे, तो बताओ थोड़ा दिमाग लगाओ इसमें। आयोनाइज जब लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज करेगा कि डिक्रीज करेगा? हाँ? क्यों? टॉप से बॉटम से कोई रिलेशन नहीं है इसका। क्यों? वही तो पूछ रहे हैं। हाँ ऐसे बोलो ना कि सर अट्रैक्शन ज्यादा है, तो लोग आता है लेकिन साफ साफ नहीं बोल रहे हो, तो बोल जो रहा था मुंह में रह जा रहा था। रहा ध्यान दो, यहाँ पर मेन फैक्टर अट्रैक्शन क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। और किसके बीच का अट्रैक्शन इंक्रीज कर रहा है? न्यूक्लियस एंड आउटर मोस्ट। तो जितना ज्यादा अट्रैक्शन से इलेक्ट्रॉन को खींच के रखेगा न्यूक्लियस, अगर मान लीजिए यहाँ पर अट्रैक्शन क्या है, ज्यादा हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। अब इस इलेक्ट्रॉन को निकालने जाएंगे तो हमको ज्यादा एनर्जी लगाना पड़ेगा ना। जितना ज्यादा अट्रैक्शन होगा उतना ही एनर्जी क्या लगेगा, ज्यादा लगेगा। इट मीन्स अगर साइज डिक्रीज कर गया, अट्रैक्शन क्या हो गया, इंक्रीज कर गया, तो इलेक्ट्रॉन आसानी से बाहर नहीं निकलेगा, क्योंकि अट्रैक्शन क्या है, ज्यादा है। रह जान दो, अट्रैक्शन क्या है, ज्यादा है, और अट्रैक्शन ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन इजीली रिमूव नहीं होगा। यहां लिख देंगे इलेक्ट्रॉन नॉट इजीली पिटा जाएगा। जरा लाइव फेंको क्या पिटने लगेंगे। गुस्सा के वो लिमिटेशन में रहो, इंसान है, बैल है, बार बार समझा रहा नहीं समझ में आ रहा है, तुमको ही बोल रहे हैं तो तुम दोनों शामिल है ना, क्यों बोल रहे हैं उसे, तुमको यहाँ देखना चाहिए, तुम ही तो नहीं देख रहे थे। रुको एक मिनट, तुम इलेक्ट्रॉन नॉट इजीली रिमूव, आसानी से इलेक्ट्रॉन रिमूव नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि अट्रैक्शन क्या है, ज्यादा है। साइज छोटा होगा तो अट्रैक्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। आसानी से इलेक्ट्रॉन रिमूव नहीं करेगा, और इलेक्ट्रॉन रिमूव नहीं करेगा तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, क्योंकि इसको निकालने में हमको ज्यादा एनर्जी लगाना होगा। और किसी इलेक्ट्रॉन को निकालने में जो एनर्जी लगाते हैं उसी को कौन सा एनर्जी बोलते हैं, आयोनाइजेशन एनर्जी बोलते हैं। और इसको निकालने में हमको ज्यादा एनर्जी लगेगा, इसलिए लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, कौन सा, आयोनाइजेशन एनर्जी। बात समझ में आया? तो दो चीज याद रखना है, एक टॉप टू बॉटम, एक कौन सा, लेफ्ट टू राइट। लिखने के लिए तो सब ग्रुप में है ना, क्यों ऐसा ना ग्रुप में नहीं हो तो नहीं ना ऐसा कोई है।
यहाँ ध्यान दो, ये लेफ्ट, सॉरी ये टॉप हो जाएगा, टॉप टू कहाँ रहे हैं, बॉटम, और ये आपका हो जाएगा कौन सा, लेफ्ट। लेफ्ट से किधर जाना है, top to bottom, left to. कौन कौन फैक्टर बढ़ेगा, कौन कौन घटेगा दोनों में, अभी आपको लिख कर दिखाना है, ठीक है ना। चलिए लिखिए, आगे कल होगा, अभी आप लोग लिख कर दिखाइए जल्दी।